अमरित नगर कबरस्तान हुआ बंद, एमेम वली कबरस्तान सिर्फ बचा है, ऐसे में मुम्रा शहर को एक नए कबरस्तान की जरूरत है प्रहा टाइम्स की निउस देखने के लिए फेस्बुक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइक ओन दबाना ना बोलें महें स्लामदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहा टाइम्स कुछ दिन पहले ही जमियत मुस्लिमीन ट्रेस्ट ने जानकारी दी थी केवल 85 मयद दफन करने की जगहां और अमरित नगर दरगा कबरस्तान में बची है उसके बाद कबरस्तान बंद कर दिया जाएगा और शहर में इसके बैनर भी लगाए गये थे आज अमरित नगर दरगा कबरस्तान बंद भी कर दिया गया जिसकी पुष्टी भी जमियत मुस्लिमीन ट्रेस्ट ने की है क्रोना काल के दौरान यानी की पिछले दो से तीन महीनों में मुंबरा शहर में जो मौत का आकड़ा इतना बढ़ गया था कि अमरित नगर कबरस्तान में ही सिर्फ एक दिन में दस से बारह या इससे भी जादा मयत दफन होती थी और आखिरकार ये अमरित नगर कबरस्तान भी भर गया और आज इसे बंद कर दिया गया मगर अब सिर्फ मुंबरा कौसा वालों के लिए सिर्फ एक ही कबरस्तान बचा ह हुआ है अगर ऐसे में मुम्रा शहर में जल्द से जल्द नया कबरस्तान नहीं दिया गया तो मैयत दफन करने के लिए काफी संकटों का सामना करना पड़ेगा जो शहर के लिए बड़ी मुसीबत बन सकती है ऐसे में शहर के जिम्मेदारों को आगे आना चाहिए और इसका हल निकालना चाहिए क्योंकि अमरीत नगर कबरस्तान जो बंद किया गया है उसे दुबारा शुरू करने में काफी समय लग सकता है जब 85 मैयत दफन करने की जगां अमरीत नगर कबरस्तान में बची थी तभी हमने ट्रस्टी नईम खान से बात की थी आखिर बंद होने के कितन कबरस्तान दुबारा शुरू करने में लग सकता है क्योंकि इसमें भरनी करनी पड़ेगी और जिसमें ज्यादा समय लगेगा यानी कि अमरीत नगर कबरस्तान बंद कौसा कबरस्तान भी बंद और M&Wली कबरस्तान में ही अब सिर्फ मयत दफन होगी और मुम्रा शहर को ऐस में एक नए कबरास्तान की सक्त जरूरत है तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहाटाइंग से